Gulab jamun के नाम पे हर किसी के मुंह में पानी आ जाता है क्योंकि ये हर कोई की फेवरेट मिठाई है। बहुत ही अच्छी लगती है खाने में और इसे बनाना भी बहुत आसान है। त्योहारों का सीजन चल रहा है और हाल ही में रक्षाबंधन भी आने वाला है, तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए और घर पे ही एकदम परफेक्ट गुलाब जामुन बनाइए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है एम टी आर का रेडी मिक्स पाउडर, और भी बहुत सारे ब्रांड के मिलते हैं। तो ये buy one get one free है, मतलब आप एक खरीदेंगे तो एक पे एक आपको फ्री मिलेगा। तो यहाँ पे मैं दोनों पैकेट का बनाऊंगी, लेकिन आप चाहें तो एक अभी बना सकते हैं और एक को बाद में भी बना सकते हैं। तो दोनों पैकेट को काट कर इस तरह से एक बड़ी सी थाली में हम निकाल लेंगे। इस तरह से मार्केट में जो गुलाब जामुन के रेडी मिक्स पाउडर मिलते हैं ना, इनके बने हुए गुलाब जामुन बिल्कुल मावे के बने हुए गुलाब जामुन जैसे लगते हैं खाने में। आप इसे बना के एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे ये वाले गुलाब जामुन। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका रोटी के आटे के जैसा डो लगाकर तैयार करना है। इसे मसल मसल के अच्छे से गूंथ लेंगे। वैसे तो इस तरह से गुलाब जामुन बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, लेकिन आपको कुछ चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखना पड़ेगा जिससे आप परफेक्ट गुलाब जामुन बना पाएँ, वरना अगर आप उन चीज़ों का ध्यान नहीं रख रहे हैं तो आपके गुलाब जामुन फटे फटे से क्रैक्स वाले बनेंगे। तो यहाँ पे अब डो को हम रख देंगे ढककर पंद्रह मिनट के लिए और बना लेते हैं चाशनी। तो यहाँ पे एक पतीले में हम डालेंगे कम से कम पाँच कप चीनी, और जितना हम चीनी ले रहे हैं बस उतना ही कप इसमें हमें पानी डाल देना है, क्योंकि गुलाब जामुन की चाशनी जो है बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं होती है। तो जितना चीनी लेंगे हम उतना ही इसमें पानी डालेंगे। यहाँ पे देखिए चीनी बिल्कुल अच्छे से गल चुकी है और यहीं पे अब हम डाल देंगे छः सात इलायची को कूटकर, और थोड़ा सा और फ्लेवर और कलर के लिए यहाँ पे मैं डाल रही हूँ केसर के धागे। बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो इसे ज़रूरी नहीं है डालना। गुलाब जामुन की चाशनी जो है एक तार दो तार की नहीं होनी चाहिए, बस हल्की सी इसमें चिपचिपाहट आ जानी चाहिए। तो यहाँ पे वो हो गई है, गैस की फ्लेम को मैं बंद कर देती हूँ। अब यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं आटा को। तो आटा को रखे हुए लगभग हो गए पंद्रह मिनट। तो इसको हम फिर से थोड़ा सा मसल लेंगे, ये चिकना नहीं हो रहा है तो इसके ऊपर हम थोड़ा सा घी डाल लेंगे इस तरह से, और इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से मसल लेंगे। हाथों में भी चाहे तो थोड़ा सा घी लगा लेंगे, घी लगा के इसे अच्छे से मसलेंगे। तो यहाँ पे हाथों में घी लगाकर इसे बस थोड़ा सा और चिकना करेंगे। इसे गूंथने के लिए और ज़्यादा हमें बिल्कुल मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। और अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि इस तरह से इसे लंबाई में रोल कर लेंगे और छोटी-छोटी लोइयां लेकर इस तरह से हाथों पे गोल करेंगे, मतलब कि बिल्कुल चिकनी गोल शेप की हमें इसकी बॉल्स बनानी है। इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं रहना चाहिए। अगर थोड़े भी क्रैक्स रहे ना तो तेल में आप फ्राई करेंगे तो वो क्रैक्स और बड़े दिखने लगेंगे, और जब उन्हें चाशनी में डुबाएंगे ना तो वो और ज़्यादा बड़े दिखने लगेंगे। तो आपकी गुलाब जामुन देखने में शेप वाइज बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने सभी के जो है गुलाब जामुन बॉल्स बना लिए हैं। आपको बिल्कुल अच्छे से दिख रहे होंगे कि यहाँ पे बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं है इनमें, तो इस चीज़ का आपको खास ध्यान देना है। और यहाँ पे अब हम कढ़ाई में रख देंगे तेल गर्म होने के लिए। तेल यहाँ पे मीडियम गर्म हमें चाहिए। तो एक हम गुलाब जामुन बॉल्स को अकेले डाल के देखते हैं कि तेल हमारा परफेक्ट गर्म है कि नहीं, क्योंकि इस तरह की चीज़ें बनाए ना तो रिस्क ना ले।
पहले एक को फ्राई करके देख लें, उसके बाद बाकी को फ्राई करें। तो ये देखिए मैंने एक गुलाब जामुन बॉल तेल में डाला है जो कि फ्राई होना स्टार्ट हो गया है। तेल अच्छे से गर्म था जैसा हमें चाहिए। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखकर हम फ्राई करेंगे। तो एक को मैंने यहाँ पे फ्राई करके निकाल दिया है। बाकी को भी हम यहाँ पे फटाफट से डालेंगे क्योंकि ये बहुत तेज़ी से फ्राई होते हैं। देखिए अभी मैं डाल ही रही हूँ और जो पहले वाले हैं अच्छे से फ्राई भी होना स्टार्ट हो गए हैं। तो इस तरह से हल्के हाथों से इसे हिला डुला के डार्क कलर आने तक इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे क्योंकि गुलाब जामुन जो है डार्क कलर के ही अच्छे लगते हैं। और इसे आप चाशनी में डुबोएंगे ना तो ये हल्के से और अपने कलर को लाइट कर देते हैं, तो इसलिए इन्हें डार्क कलर आने तक फ्राई कर लें। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए जैसा कलर हमें चाहिए गुलाब जामुन का वैसा आ चुका है, तो इसे हम निकाल देते हैं। और एक चीज़ और देखिए, तेल में डालने के बाद इनमें बिल्कुल भी क्रैक्स कहीं पे भी आपको नहीं दिख रहा होगा, मतलब कि बहुत ही अच्छे से हमने इसकी बॉल्स बनाए थे जिनमें कि बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं थे। अगर क्रैक्स रहे होते तो ये तेल में जाते ही पूरे फट गए होते। चाशनी हमारी हल्की गुनगुनी गर्म है, जिसको आप अगर अंगुली से टच करेंगे ना तो आप उसे सह सकते हैं। तो बस इतनी गर्म चाशनी में हम गुलाब जामुन बॉल्स को फ्राई करते जाएंगे और डालते जाएंगे। बस इसी तरीके से हम बाकी बचे हुए गुलाब जामुन बॉल्स को फ्राई कर लेंगे। बहुत आसान है इसे फ्राई करना, फटाफट से ये फ्राई हो जाते हैं। बस यही बात का आपको ध्यान रखना है, सब तरफ एक जैसे इसके कलर आने चाहिए, नहीं तो कहीं पे लाइट और कहीं पे डार्क दिखेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। तो बस जैसे जैसे हम फ्राई करते जाएंगे, अपनी चाशनी में डिप करते जाएंगे। तो देख के लग रहा है ना कि इस गुलाब जामुन को बनाना वाकई में बहुत आसान है। बस कुछ चीज़ों का आपको ध्यान देना है कि इसका आटा जो है थोड़ा सॉफ्ट लगाएंगे और जो बॉल्स बनाएंगे इसके बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं रहने चाहिए उसमें, चाशनी हमें कोई ज़्यादा गाढ़ी नहीं बनानी है और इन्हें मीडियम गर्म तेल में ही हमें फ्राई करना है। तो यहाँ पर हमने सभी गुलाब जामुन बॉल्स को फ्राई करके चाशनी में डीप कर लिया है। इसे हम ढक के रख देंगे छः से आठ घंटे के लिए। उसके बाद तो ये हमारे गुलाब जामुन बहुत ही ज़्यादा अच्छे खिले खिले और शेप में भी काफ़ी बड़े हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैं सुबह आपको ये गुलाब जामुन जो है दिखा रही हूँ। मैंने इसे शाम को बनाया था। तो ये सारे गुलाब जामुन जो है अच्छे से चाशनी को सोख चुके हैं और ये अपने शेप में भी काफ़ी बड़े हो चुके हैं। और ये देखिए मैं चम्मच से इसे कट कर रही हूँ तो ये देखने से लग रहा है कि कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं और कितने अच्छे से चाशनी को भी सोख लिए हैं। तो बनी है ना एकदम परफेक्ट गुलाब जामुन। तो मार्केट के इंस्टेंट मिक्स पाउडर से भी आप भी इस तरीके से गुलाब जामुन बनाए, बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। और अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर से कर दें, साथ ही शेयर भी कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को आखिर तक देखने के लिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।